गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम करेंगे कक्षा पाँच इंग्लिश का जो थर्ड लेसन था हमारा FLYING TOGETHER, उसका हम चार पार्ट उसके कर चुके हैं, पांचवा पार्ट है ये, इसको हम शुरू करते हैं। जैसा कि आपने पढ़ा है कि जो हंस थे वो वृद्ध जो उनका एक हंस था उसकी बात को नहीं मानते हैं। उन्होंने कहा था कि आप इस बेल को काट दें, लेकिन उन्होंने नहीं किया। और एक दिन शिकारी आता है और वहाँ पर जाल बिछाता है और वो सब के सब वहाँ पर जाल में फंस जाते हैं और अपनी बात पर उन्हें पछतावा होता है कि हमें इनकी बात को मान लेना चाहिए था। आगे क्या होता है वो हम देखते हैं। जब वो सारे के सारे पक्षी जाल में फंस जाते हैं तो रोने लगते हैं, विलाप करने लगते हैं। तब उन्हें बुद्धिमान जो पक्षी था वो उन्हें कहता है कि देन लिसन केयरफुली, कि ध्यानपूर्वक सुने आप सब, ठीक है। केयरफुली, केयरफुली का मतलब क्या होता है? ध्यानपूर्वक, ठीक है, कि आप जो मेरी बात को ध्यान से सुनो। रिप्लाइड द वाइज बर्ड, और जो बुद्धिमान पक्षी था, वाइज मतलब बुद्धिमान, बुद्धिमान पक्षी ने रिप्लाई किया यानी कि उत्तर दिया। When the hunter comes you must all pretend to be dead. When the hunter comes यानी कि जब शिकारी आए, हंटर मीन्स शिकारी, कि जब शिकारी आए, you must all pretend. Pretend का मतलब क्या होता है? दिखावा करना, ठीक है। प्रीटेंड का मतलब होता है दिखावा करना, कि आप सभी को दिखावा करना है। कैसा दिखावा करना है? टू बी डेड, मरे होने का, कि आपको इस प्रकार दिखावा करना है कि हम सब वो मर गए हैं। वो क्यों? क्योंकि जो शिकारी है वो मरे हुए पक्षियों को इतना लाइक नहीं करता। जस्ट लाई स्टिल, और वो कहता है कि आपको बस स्थिर होकर यानी कि एक ही जगह पड़े रहना है, ठीक है। The hunter will not want dead birds. Dead means मरे हुए, शिकारी हंटर, ठीक है। शिकारी को मरे हुए पक्षियों, पक्षियों की जरूरत नहीं होगी।
He will throw us to the ground. He will throw, throw means फेंकना, और वह हमें फेंक देगा टू द ग्राउंड, जमीन पर। कौन फेंक देगा? शिकारी। क्यों? क्योंकि वो मरे हुए हैं, उनको वो पकड़ के तो नीचे नहीं लेके आएगा, तो वो क्या करेगा, वो एक एक करके हमें नीचे फेंक देगा। It will then be easy for him to climb down, और तब उसके लिए नीचे उतरना। Collect the birds, collect the dead birds, और पक्षियों को इकट्ठा करना। एंड टेक देम होम, और उन्हें घर ले जाना। इट विल बी इजी, यह आसान रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि मरे हुए पक्षी हैं, उनको नीचे पकड़ के लाने की जरूरत नहीं है, वह ऊपर से ही हमें फेंक देगा, उनको इकट्ठा करेगा और फिर अपने घर आसानी से ले जा सकेगा। ऐसी उन्होंने आ, मतलब जो वाइज बर्ड था उन्होंने उसके बारे में उन पक्षियों को बताया और उन्हें सचेत करने के लिए ये सब कहा कि आप जैसा मैं अब कहता हूँ अब तो आप मेरी बातों को मान लेना। तो नीचे वर्ड मीनिंग दिए गए हैं, लिसन सुनना, प्रिटेंड दिखावा करना, डेड मरना, लाए पड़े रहना, थ्रो फेंकना, कलेक्ट इकट्ठे करना। आपको ये वर्ड मीनिंग लिखने हैं। अब हम इसका नेक्स्ट पेज करते हैं। When the last of us has been thrown down, यानी कि जब हम में से आखिरी पक्षी को नीचे फेंका जाएगा। थ्रो डाउन मीन्स नीचे फेंकना। We must quickly get up, और हमें तेजी से, क्विकली मतलब तेजी से, ठीक है, हमें तेजी से गेट अप उठना होगा। एंड फ्लाई अवे, और हमें उड़ जाना होगा। क्या कहता है वो कि जब हम में से आखिरी पक्षी को नीचे फेंका जाएगा, यानी कि जैसे एक पहले फेंक दिया, फिर एक उसके बाद फेंक दिया, फिर एक उसके बाद फेंक दिया, जैसे ही जो लास्ट पक्षी नीचे फेंका जाएगा, हमें तेजी से फिर एकदम से सभी को उठ जाना है और उड़ जाना होगा, ठीक है। इन द मॉर्निंग, और जब सुबह को, the hunter came to the tree, जब सुबह शिकारी जो पेड़ के पास आया, एंड क्लाइम्ड अप, और ऊपर चढ़ा। He looked at the geese in the net, उसने जाल में फंसे गीज यानी कि हंसों को देखा, ठीक है, क्योंकि वो सभी जाल में फंस गए थे। उसके बाद क्या होता है, दे आर ऑल डेड, वे सभी मरे हुए हैं। डेड मीन्स मरना। ही मटर्ड टू हिमसेल्फ, और वह अपने आप से ही बड़बड़ाया, यानी कि अपने आप कहने लगा कि ये तो मरे हुए हैं। He threw them out of the net one by one, एक एक करके उसने उन्हें जाल से निकालकर नीचे फेंक दिया।
The birds lay still until the last one had been thrown down. अंतिम पक्षी के नीचे गिराए जाने तक वे बिना हिले डोले पड़े रहे। Then all at once, और तभी दे गोट अप, तभी वे एकदम से उठे। फ्लैप देयर विंग्स, अपने पंख फड़फड़ाए, एंड फ्लू अवे, और सब के सब
उड़ गए।
ठीक है, तो ये कहानी यहीं पर ख़त्म होती है। इस कहानी से हमें जो शिक्षा मिलती है वो क्या मिलती है कि हमें अपने बड़ों का कहना मानना चाहिए, उनकी बातों को अस्वीकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो बड़े, जो बुजुर्ग होते हैं हमारे फैमिली में, वो हमेशा ही हमारे भलाई के लिए बोलते हैं। ठीक है, जैसा कि यहाँ पर वाइज बर्ड था, उन्होंने पहले ही कहा था कि इस बेल को काट दें, नहीं तो यह हमारा नुकसान करेगी। और एक दिन यही हुआ, शिकारी आया, उनको पकड़ लिया, जाल में फंसाया। अगर वो बुद्धिमान आगे जो पक्षी था, अगर वो अपनी बुद्धिमत्ता का परिचय नहीं देता तो वह सब के सब मारे जाते। तो इसीलिए इस कहानी से हमें अपनी ज़िंदगी में भी यही सीख ले लेनी चाहिए कि हमें कभी भी अपने बड़े बुजुर्गों का कहना टालना नहीं चाहिए, उनकी हर बात को ध्यान से सुनना चाहिए। उनके ज़िंदगी का इतना जो अनुभव होता है उसको हमें स्वीकार करना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इस लेसन के क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है, और जल्द ही आपको वो मिल जाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय। मैं Pradeep Kumar, GPS sector 9 Ambala से मिलते हैं जल्द ही। Bye bye.